भ्रष्टाचारी और परिवारवादी, इनको सत्ता में नहीं आने देना है। आप देखते होंगे Voting का प्रतिशत चाहे जो भी हो, चुनाव का रिजल्ट तो जो आएगा वो पता कर देगा कि परिवारवादी चलेंगे या राष्ट्रवादी चलेंगे। इसकी जनता ने मन बना लिया है कि फिर एक बार narendramodi की सरकार। ये नारे नहीं है, ये केवल वादे नहीं है। देखिए, वोट और प्रतिशत का जो देखने को मिला है, वास्तव में इस बार काफ़ी घटा है। हम, हमको लगता है लगभग पाँच प्रतिशत के आसपास Voting कम हुआ है। कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ दस प्रतिशत भी पोलिंग कम हुआ है। मौसम इस बार बड़ी विचित्र है। पिछले दफ़ा ऐसा नहीं था मौसम, गर्मी थी, लेकिन ये तो इस बार जैसे मई और जून में का महीना होता है उस तरह से अप्रैल महीने में इतनी गर्मी है, इतनी तपीस है। बाहर से जो उम्मीदवार ले आके रख दिया जाता है, इसलिए कार्यकर्ता बेबस हो जाते हैं, किसी भी पार्टी का हो। और ख़ास करके इस बार जो विपक्षी पार्टियां हैं उन पार्टियों ने तो हद कर दिया। लोकतंत्र को बचाने के लिए लोकतंत्र के जो प्रहरी लोग जो बैठे हैं, वो सरकार में बैठे लोग हों या विपक्ष में हो या चुनाव आयोग में हो, वो सभी को सजग होना पड़ेगा। वोट क्यों घटा, इस पर विचार करना पड़ेगा सभी दलों को मिलजुल कर।
हम्म।
क्योंकि लोकतंत्र को अगर मजबूत रखना है, बचाना है, तो Voting अगर नहीं होगा, एक राज्य में पता चला कि वोट ही नहीं हुआ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC 24 और मैं हूं आप सभी के साथ ब्रह्मचारी आशीष। और धुआंधार चुनाव प्रचार प्रसार पहले चरण के मतदान भी हो चुके हैं। तिरालीस दशमलव सात तीन प्रतिशत जो है औसतन मतदान हुए हैं। ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए भाजपा प्रवक्ता राकेश जी, उनसे सीधा-सीधा जुड़ेंगे, बातचीत करेंगे। राजेश जी, ऐसा पहली बार देखने को मिला है कि इस तरीके से बिहार में मतदाताओं की गिरावट देखने को मिल रही है, क्या वजह है?
देखिए, वोट और प्रतिशत का जो देखने को मिला है, वास्तव में इस बार काफ़ी घटा है। हम, हमको लगता है लगभग पाँच प्रतिशत के आसपास Voting कम हुआ है। कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ दस प्रतिशत भी पोलिंग कम हुआ है। एक तो सबसे बड़ी बात है कि मौसम की मार, मौसम इस बार बड़ी विचित्र है। पिछले दफ़ा ऐसा नहीं था मौसम, गर्मी थी, लेकिन ये तो इस बार जैसे मई और जून में का महीना होता है उस तरह से अप्रैल महीने में इतनी गर्मी है, इतनी तपीस है। और एक चीज़ और है, दलों में जो प्रत्याशियों का चयन हो रहा है, जिस इसमें कहने में कोई गुरेज नहीं, हम किसी खास दल के बारे में नहीं कहेंगे, लेकिन इस सच्चाई है। आज हम कई अखबारों को पढ़ रहे थे, कई एडिटोरियल पढ़ रहे थे, वोट और परसेंटेज क्यों घट रहा है, इसके कारण क्या है, कई कारण गिनाए गए। आज हमारे देश के रक्षा मंत्री, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राजनाथ सिंह जी का भी इंटरव्यू को मैं पढ़ रहा था हिंदुस्तान पेपर में, उसमें भी पत्रकार ने बड़ी बारीकी से पूछा है कि वोट परसेंटेज क्यों घट रहा है। उन्होंने कहा है कि मौसम की चलते, लेकिन पत्रकार ने कहा कि नहीं, उस पत्रकार का जो आकलन है कि बाहर से जो उम्मीदवार ले आके रख दिया जाता है, इसलिए कार्यकर्ता बेबस हो जाते हैं, किसी भी पार्टी का हो। और ख़ास करके इस बार जो विपक्षी पार्टियां हैं उन पार्टियों ने तो हद कर दिया, पूरा पैरासूट से लाके उम्मीदवारों को रख दिया, चिंता नहीं किया कि हमारे कार्यकर्ताओं ने क्या किया नहीं किया। और कोई एक दल का मामला नहीं है, किसी एक खास दल पर हम आरोप नहीं लगाएंगे।
नहीं तो राकेश जी, आप आप अपने दल को क्या कहेंगे या अपने घटक दलों को क्या कहेंगे?
नहीं, हम वही कह रहे हैं, सभी दलों को ये विचार करना पड़ेगा कि आखिर हम जिस नीति, नियत और सिद्धांत के चलते काम करते हैं उस पर कितना खरा उतर रहे हैं। तो सभी दलों में ऐसा नहीं कह रहे हैं कि खामियां नहीं है, सभी दलों में खामियां हैं, हमारे में भी कुछ खामियां हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग खामी नहीं होता है तो भगवान हो जाएंगे, लेकिन इन खामियों को दूर करना पड़ेगा। क्यों वोटर घट रहे हैं? केवल मौसम का दोष देने से, मौसम का है विपरीत तो है। आज चुनाव आयोग का भी डायरेक्शन आया, देखे हैं कि भाई चुनाव आयोग का भी डायरेक्शन आया है कि बूथों पर पेयजल की व्यवस्था करना होगा, टेंट लगाना होगा।
आ, नहीं नहीं मतलब मान के चलिए
चूँकि बयालीस और पचास डिग्री टेम्परेचर में, अड़तालीस डिग्री टेम्परेचर में कोई व्यक्ति कैसे खड़ा होके Voting करेगा भाई? ठीक है, लोकतंत्र का पर्व है, लेकिन हम ही आपको अगर डेढ़ घंटे दो घंटे अगर इसी धूप में खड़ा करा देगा तो बीमार हो जाना है। तो लोकतंत्र को बचाने के लिए लोकतंत्र के जो प्रहरी लोग जो बैठे हैं, वो सरकार में बैठे लोग हों या विपक्ष में हो या चुनाव आयोग में हो, वो सभी को सजग होना पड़ेगा, तब जाके पर, वोट परसेंटेज बढ़ेगा। लोगों में जागरूकता लानी होगी, क्यों वोट करना जरूरी है।
राकेश जी, भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो संगठन शक्ति बहुत मजबूत मानी जाती है।
बिल्कुल।
पूरे देश भर की बात की जाए तो पन्ना प्रमुख से लेकर के तमाम लोग होते हैं, तो ऐसे में इस बार ये सारी चीज़ें मतलब कहाँ पीछे रह गई, कहाँ जो है कई जगह तो ऐसा पता लगा कि पर्चा तक लोगों का घर तक नहीं पहुंचा।
देखिए, इस बात जो आपके माध्यम से पता चल रहा है, संगठन में हम लोग लोगों को बताएंगे, अपने सीनियर अधिकारियों को, पदाधिकारियों को बताएंगे कि इस पर विचार किया जाए कि क्यों नहीं पहुँचे पहुँचा। ऐसे भारतीय जनता पार्टी में घर घर पर्ची देने का प्रचलन बीसों वर्ष तीस वर्ष साल पहले से है। हम लोग भी पर्चा पर्ची दिया करते थे, लिखते थे पर्ची और बांटते थे। तो ये तो है, लेकिन अगर कहीं नहीं पहुंचा है तो ये चिंता का विषय है, इस पर विचार होगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है जो आपने कहा कि वोट क्यों घटा, तो वोट क्यों घटा, इस पर विचार करना पड़ेगा सभी दलों को मिलजुल कर।
हम्म।
क्योंकि लोकतंत्र को अगर मजबूत रखना है, बचाना है, तो Voting अगर नहीं होगा, एक राज्य में पता चला कि वोट ही नहीं हुआ, आश्चर्य है। अरे आपको गुस्सा है सरकार से तो आप नोटा को वोट दबाते, किसी को नहीं देते, नोटा को दबाते, पता चलता ना कि नहीं इनको नहीं इनको वोट तो नोटा को दिया, हम वोट ही नहीं डालेंगे, ये क्या मतलब है?
जी, अराजकता है।
तो हम आप वोट नहीं लेंगे, सरकार की सारी सुविधा भोगेंगे। भाई आप टैक्स देते हो ना, सरकार को आप टैक्स देते हो तो सरकार चलती है। ये सरकार किसी की भी हो, सरकार तो अपनी सरकार है, भारत की सरकार, जो भारत जो चलता है जनता के टैक्स से चलता है। तो जनता को जब वोट देने का अधिकार होगा, जब अपना प्रतिनिधि चुनने का अधिकार का जब समय होगा, तो प्रतिनिधि चुनने के समय तो Voting तो करना पड़ेगा। नहीं किसी को देना है तो आप नोटा को दबाएंगे तो भी पता तो चलेगा कि आपसे नाराज है, तो सबसे नाराज है, लेकिन वोट नहीं देंगे, ये बड़ी गड़बड़ बात है। हम तो patna में रहते हैं, हमारा गांव पर वोटर लिस्ट में नाम है हमारे परिवार, परिवार का भी, लेकिन Voting के एक दिन पहले हम जरूर जाते हैं, पहले जाएं या ना जाएं, जरूर जाते हैं Voting, वोट डाल के तभी आते हैं।
बिल्कुल। राकेश जी, विपक्ष का कहना है, जिस तरीके से आप लोग कह रहे हैं कि चारों के चारे हमारे हैं, विपक्ष का कहना है काठ की हांडी दोबारा नहीं चढ़ेगी।
ये करना भी चाहिए।
क्या लग रहा है आप लोगों को अब की बार कैसी टक्कर है?
देखिए, देश की जनता ने तो तय कर दिया, और पिछले दो दशक, दो जो चुनाव हुआ उसमें तय हो गया कि भ्रष्टाचारी और परिवारवादी इनको सत्ता में नहीं आने देना है। आप देखते होंगे Voting का प्रतिशत चाहे जो भी हो, चुनाव का रिजल्ट तो जो आएगा वो पता कर देगा कि परिवारवादी चलेंगे या राष्ट्रवादी चलेंगे। देखिए, भ्रष्टाचारियों का दुकान अब लगभग बंद होने की स्थिति में है। हमारे नेता प्रतिपक्ष कल बोल रहे थे काट की हांडी, अरे किसको काट कर हांडी कहते भाई? जनता ने तय किया है कि ये भ्रष्टाचारियों और परिवारवादियों की हांडी अब दोबारा नहीं चलने वाली है, न उसमें दाल गलने वाला है। इनका दाल अब नहीं गलेगा, दाल उसी का गलेगा जो राष्ट्रवाद की बात करेगा, जो परिवारवाद से बाहर जमात की बात करेगा, जो समाज की बात करेगा, वही इस देश पर राज करेगा। देश की जनता ने मन बना लिया है कि फिर एक बार narendramodi की सरकार। ये नारे नहीं है, ये केवल वादे नहीं है, जो narendramodi को कहा उसने पूरा करने का काम भरसक प्रयास किया। दुनिया में भारत के लोग जाते हैं जहां भी गर्व से कहते हैं हम भारतीय इंडियन हैं, भारतीय हैं। लेकिन यही दस साल पहले लोग कहता था, जिस तरह से हम लोग जाते थे दिल्ली मुंबई कहीं भी, कहते देखो बिहारी आ गया, हम सब आप भी झेले होंगे या आपके परिवार के लोग झेले होंगे, लेकिन आज कोई नहीं कहता है कि बिहारी आ गया।
तो बिहारी कहलाना गर्व की बात है, उसी तरह भारतीय कहलाना पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में गर्व की बात हो गई है। क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री को विश्व का जो सबसे शक्तिशाली देश है वो भी हाथ, वो भी गले मिलना चाहता है। कई ऐसे देश हैं जिसके राष्ट्राध्यक्ष जिसके जो पैर छू रहे हैं, ये पैर छुलाना, छुलवाना हम कई दृष्टि में कहता है लोग कि राजनीति में पैर छुलवाना अच्छी बात नहीं, लेकिन पैर, पैर अगर कोई श्रद्धापूर्वक छू रहा है, उसके मन में श्रद्धा है, तो ये तो बहुत बड़ी बात है ना। भारत के प्रधानमंत्री का पैर कोई छू रहा है तो भारत को कितना सम्मान दे रहा है। ये भारत माँ का पैर छू रहा है, भारत की माँ के बेटे का पैर छू रहा है, ये प्रधानमंत्री और प्रधान सेवक का नहीं, भारत माँ के बेटे का सपूत का पैर छू रहा है। ये बहुत बड़ी बात है,
तो अब की बार राकेश जी 400 पार तय है या फिर कुछ संदेह है आप लोगों को?
कोई संदेह नहीं है। और जनता का जो रुझान है, आप देख रहे हैं, कहीं विपक्षी कहीं टिक रहे हैं, क्या क्या बोल रहे हैं, अब हद हो गई। जो जिस परिवार के एक एक व्यक्ति बेल पर हो, वो कहता है narendramodi को जेल भेज देंगे, हद हो गई। मतलब एक भ्रष्टाचारी परिवार के लोग कह रहा है, परिवारवादी पार्टी के लोग कह रहा है कि जेल भेज देंगे narendramodi को, अरे हद हो गई।
नहीं तो मोदी जी तो गलत नहीं है, तो फिर दिक्कत क्या है, उनको बोलने दीजिए।
बोलने, देखिए, बोलने की आज़ादी है हिंदुस्तान में, लेकिन बोलने की भी एक सीमा तय है ना कि, कि एक किसी को कुछ कह देना है। कोई भ्रष्टाचारी को भ्रष्टाचारी कहता है ना, हमको आपको क्यों नहीं कोई भ्रष्टाचारी कर देता है? कोई रेपिस्ट है उसको रेपिस्ट कहता है, सबको रेपिस्ट नहीं कहता है। कोई कहता है क्या? कहेगा तो जान मार देगा लोग, पब्लिक मार देगी। कोई किसी को नहीं, भ्रष्टाचारी को चोर को ही चोर कहता है, किसी ईमानदार को किसी ने आज तक चोर नहीं कहा। हम लोग बरसों से राजनीति करते हैं, कभी किसी ने नहीं कहा कि गलत व्यक्ति है। और आपको बता दें, हर एक पार्टियों में अच्छे लोग हैं, लेकिन जिस पार्टी में ज़्यादा गड़बड़ लोग हैं उसको लोग कहता है गड़बड़ पार्टी है।
बिल्कुल।
जिस पार्टी में पूरा, जिस पार्टी के कर्ता धर्ता, जिन्होंने जिस पार्टी का जन्म दिया, उसका पूरा परिवार ही अगर बेल पड़े तो उसको अगर कोई चोर कहता है, बड़ी दिक्कत होता है। भाई चोरी का आरोप नहीं है आप पर, आप बताइए ना, बिहार की जनता को बताइए कि चोरी का आरोप आप पर नहीं है। अरे चोरी के आरोप में ना आप जेल में रहे हैं तो इसमें कष्ट क्यों होता है? और इस बार तय हो गया है कि वो जो काठ की हांडी है, भ्रष्टाचारी और परिवारवादी की हांडी है, उसकी दाल गलने वाली नहीं है।
चलिए तो चलिए तो हमारे साथ राकेश जी थे, साफ-साफ कहा उन्होंने, विपक्ष को घेर रहे थे, 400 पार पर कोई संदेह नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी की जो तूती बोलती है विदेशों में, लोग आज गर्व से खुद को भारतीय कहते हैं। राष्ट्रवाद की जो राजनीति है इसको लेकर के साफ-साफ अपनी बात रख रहे थे। वोटर टर्नआउट जो बिहार में कम देखने को मिला, इसको लेकर के मौसम को एक कारण बताया, उसी के साथ-साथ जो भी कहीं ना कहीं चूक हुई है सभी राजनीतिक दल से, वो भी एक बड़ा कारण रही है। बाकी के अपडेट्स के लिए बने रहिए NBC 24 पर। कैमरा पर्सन गोलू के साथ ब्रह्मचारी आशीष, NBC 24 Patna.